नमस्कार, जय श्री कृष्ण। बारह राशियों में धनदायक ग्रहों का अनुपात करना, अत्यधिक धन प्रदायक ग्रह कौन से होंगे, हम आपको इस वीडियो के अंतर्गत इसी विषय पर ले चलेंगे। जैसे मेष लग्न है अगर आपका, तो आपको धन देने वाले धन प्रदायक, संपत्ति प्रदायक ग्रह कौन से होंगे, वेल्थ वाइज देखना है। अगर मेष लग्न है तो नंबर एक लग्नेश मंगल आपको धनदायक ग्रहों में से एक माना जाएगा। नंबर दो सूर्य धन देने वाले ग्रहों में से एक माना जाएगा। नंबर तीन देवगुरु बृहस्पति धनदायक भाग्यदायक ग्रह माना जाएगा। अगर आपका मंगल, सूर्य और बृहस्पति तीनों ही गिरी हुई अवस्था में, दबी हुई अवस्था में है, तो आप के पास धन नहीं रहेगा। मेष लग्न वालों के लिए सूर्य, मंगल और बृहस्पति धनदायक ग्रह होंगे। उपाय की चर्चा हम बाद में करेंगे, फिलहाल इनके स्टोन भी डाले जा सकते हैं। जैसे मेष के लिए मूंगा और सिंह के लिए माणिक्य और बृहस्पति के लिए पुखराज, यानी मेष लग्न वालों को मूंगा और माणिक्य तथा पुखराज लाभ देंगे। अगर बुरी अवस्था में है तो उनका दान और यज्ञ आदि के द्वारा सुधार किया जा सकता है। यदि आपका वृष लग्न है तो नंबर एक, नंबर एक बुध धनदायक होगा। नंबर दो शनि भी धनदायक ग्रह होगा वृषभ लग्न के लिए। कैसे? बुध पंचमेश होगा और द्वितीयेश होगा, इसलिए धनदायक ग्रह बन गया। फिर कर्म का स्वामी और भाग्य का स्वामी शनि, ये धन और भाग्य का प्रदायक हो जाएगा। इसलिए यदि वृष लग्न है आपका तो आपको अपने बुध को, अपने शनि को स्ट्रांग करना चाहिए।
मिथुन लग्न वालों के लिए धनदायक ग्रह कौन से होंगे? लग्नेश बुध, मिथुन चतुर्थेश भी है, इसलिए अगर धन कोई देगा तो आपका बुध देगा। नंबर दो, मिथुन लग्न वालों के लिए शुक्र धनदायक ग्रह होगा। ठीक है, क्यों? एक पंचमेश है, एक द्वादशेश है शुक्र, तो धन प्रदायक पंचमेश होने के कारण फल देगा शुक्र और बुध। यदि वृष लग्न है आपका और बुध शुक्र धन नहीं टिकता तो बुध और शुक्र कंट्रोल में करिए, ठीक करिए। कर्क लग्न वालों के लिए या कर्क राशि वालों के लिए चंद्रमा और मंगल विशेष धनदायक ग्रह होते हैं। कैसे? कर्क लग्न का स्वामी चंद्रमा। दूसरी बात, अगर आप जाएं तो कर्मेश और पंचमेश मंगल बन जाएगा, इसलिए चंद्रमा और मंगल कर्क लग्न वालों के लिए ये दो ग्रह धनदायक होंगे। यदि कर्क लग्न है, धन नहीं है, तो समझना कि ये दोनों ग्रह आपके निष्क्रिय हैं। सिंह लग्न वालों के लिए धनदायक ग्रह कौन सा होगा? नंबर एक सूर्य, नंबर दो मंगल धनदायक ग्रह होगा। सुख और भाग्य का स्वामी मंगल एवं लग्न का स्वामी सूर्य, ये दोनों ही धन प्रदायक होंगे। जब सिंह लग्न वालों के पास धन ना हो तो सूर्य और मंगल को ठीक करने के लिए उपचार करें। कन्या लग्न, कन्या लग्न वालों के धन को बढ़ाने वाले ग्रह होंगे दो, नंबर एक बुध, नंबर दो शुक्र। बुध लग्न के स्वामी और कर्म के स्वामी तथा शुक्र धन भाव के स्वामी और सप्तम भाव के स्वामी होंगे, इसलिए शुक्र और बुध कन्या लग्न वालों के लिए धनदायक ग्रह होंगे। मूल विषय है कि धन प्रदायक ग्रह कौन से होंगे किस लग्न में। अब तुला लग्न है, तुला राशि है, तो इनको धन प्रदायक ग्रह कौन से होंगे? नंबर एक शुक्र, जो लग्नेश है, ये धन प्रदायक ग्रह है। नंबर दो शनि, ये धन प्रदायक ग्रह है, क्योंकि पंचमेश और चतुर्थेश यहां पर शनि बनेंगे। नंबर तीन बुध धन प्रदायक ग्रह होंगे, क्योंकि भाग्येश है बुध तुला लग्न वालों का।
इसलिए <clears throat> शनि, शुक्र, बुध तुला लग्न वालों को धन देने वाले ग्रह माने जाएँगे। वृश्चिक लग्न के लिए गुरु और चंद्रमा धनदायक ग्रह होंगे। एक भाग्य का मालिक है और एक दूसरे दूसरे घर का स्वामी है। वृश्चिक लग्न वालों के लिए गुरु और सॉरी गुरु और चंद्रमा वृश्चिक लग्न वालों के लिए यानी भाग्य का स्वामी और धन का स्वामी, इनको मजबूत करना है। धनु लग्न वालों के लिए गुरु और सूर्य धन प्रदायक ग्रह होंगे। धनु लग्न और चतुर्थ भाव के स्वामी गुरु हो गए, सूर्य हो गए भाग्येश, इसलिए धन और भाग्य को बढ़ाने वाले कौन होंगे? सूर्य और गुरु धन लग्न वालों के लिए। तो यदि धनु लग्न वालों का सूर्य और गुरु ठीक नहीं है तो ठीक करके अपने भाग्य को बढ़ाया जा सकता है। कैसे ठीक किया जाएगा वो हम बाद में बात करेंगे। मकर लग्न, यहां पर शनि और शुक्र धन प्रदायक ग्रह माने माने जाएंगे। एक कर्मेश और पंचमेश होने के नाते शुक्र धन देगा और एक लग्नेश और धनेश होने के नाते शनि धनदायक ग्रह होंगे। इसलिए आपको शनि और शुक्र को मजबूत करके अपने वैभव को बढ़ाना चाहिए। कुंभ लग्न वालों के लिए शनि और शुक्र ये दो धन प्रदायक ग्रह होंगे, भाग्येश होने के नाते, सुखेश होने के नाते। कुंभ लग्न वालों को शुक्र मजबूत करके रखना चाहिए और शनि जो कि लग्नेश हैं, ये दोनों धन प्रदायक ग्रह माने जाएंगे। मीन राशि वालों के लिए गुरु और मंगल धनदायक ग्रह होंगे। गुरु कर्मेश और लग्नेश होने के नाते प्रबल भूमिका निभाएंगे और मंगल धनेश तो होंगे ही होंगे, भाग्येश भी हो जाएंगे। इसलिए मीन लग्न वालों के लिए बृहस्पति और मंगल धन प्रदायक ग्रह माने जाएंगे। ये बताने का मेरा आशय ये है कि यदि आपके इन लग्नों में धन की व्यथा, धन की बात, धन की समस्या कोई है तो आप इन ग्रहों के द्वारा अपने भाग्य को, धन को, वेल्थ को बढ़ा सकते हैं।
तो वीडियो में सिर्फ हमने यहाँ लग्नों के विशेष धन प्रदायक ग्रहों की चर्चा की है। वीडियो को सेव कर लीजिएगा, बहुत ही काम का वीडियो है, बहुत काम करेगा भी आपका। विदा लेते हैं, नमस्कार, जय श्री कृष्ण।